हलो दोस्तो टेक्निकर रेमेडी चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो इस फैनली चीन के मार्केट में आपको ओपो A7X लॉंच कर दिया गया है तो आज आप इस वीडियो के साथ आपको पूरा अंत तक बने रहना होगा आज मैं आपसे इसी फोन के बारे में बात करने वाला हूँ और दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दे कि अगर आप अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना दोनों जगह आपको घंटा ना जराएगा तो दोनों जगह आपको घंटा जो है जोड़ से पकर की हिला देना है और आप बात करते इस फोन के बारे में इस फोन में सबसे पहले जो आपको डिस्प्ले इसमें देखने को मिला है आपको वाटर डॉप डिस्प्ले मिला है और इस फोन की जो डिस्प्ले साइज है वह आपको 6.3 इंच के देखने को मिला है तो काफी बरका डिस्प्ले साइज आपको देखने को मिलेगा अब बात करते। इसbels्मारा बाए में तो यहां पर आपको I media tech kaया प्रॉसेशर इस्तिमाल किया गया है media tech olsun Helio P60 जिए meeduate check का अच्छा बावा प्रॉसेशर तो वही प्रीटिट इस फॉन में इस्तिमाल किया गया है इससे जो है आप अच्छा अच्छा बरा बरा गेम खेल सकते हैं जैसे कि Asphalt 8 हुआ 9 हुआ अभी Asphalt 9 नया लांच हुआ है गेम वो भी आप बरे आसानी से खेल सकते हैं और PUBG भी खेल सकते हैं यह सब भारी भरकम गेम है ना इस फोन में आराम से खेल सकते हैं कोई lag वेग आपको Clock Speed है ना आपको 2 GHz का OctaCore Processor दिया गया है और Operating System की बात करें तो यहां पर आपको Oreo का Operating System मिल ला है 8.1 का अब बात करते हैं इस फोन की Storage के बारे में तो यहां पर आपको 4 GB का RAM मिल ला है और हाँ internal storage बढ़ाया गया है 128 GB का आपको internal storage इस फोन में देखने को मिल ला है अब बात करते हैं इस फोन की graphics के बारे में तो यहां पर आपको मिलता है कि Mali का G7 2 MP3 का GPU integrated आपको graphics देखने को मिल रहा है अब बात करते हैं सबसे main बात जो है ना camera के लिए जो है Oppo और भीवो जो है दोन secondary lens जो है 16 Megapixel का है और secondary lens जो है उसके बारे में कुछ बताया नहीं गया है लेकिन मेरा जहां तक अनुमान है वह भी सा है तो 16 Megapixel का ही होना चाहिए और selfie के लिए आपको मात्र 8 Megapixel का इस फोन में camera दिया गया है और आगे पीछे दोनों जो camera है न AI बेस्ट है artificial intelligence मतलब क्या object को जो है बराही आसानी से recognize कर लेगा और पीछे की तरफ जो है आपको दूग LED फ्लेस भी देखने को मिला है मतलब क्या रात में आप अंधेरावे भ पार में इसमें आपको दोगो कलर देखने को मिल रहा है इस फोन में भी आपको देखने को मिल रहा है अब बात करते इस फोन की डिजाइन के बारे में यह जो फोन है वह आपको ग्रेडियेंट डिजाइन पर बना हुआ है और हाँ इस फोन में सबसे खास चीज आगे जो आ है बरका नौच नहीं तहब को मिलना है छोटका नउच जिससे के जो है आपको जो भी ऊपर का नोटिफिकेशन है ना मतलब कि छुपेगा नहीं आपको लगवत को सब्सक्राइब दिखाये गया और पीछे की तरफ जह है को फिंगर प्रिंट रिंघ्र और जहां तक इस फोन का pricing के बारे मात करें अगर इंडिया में लॉंच होता है तो यह फोन आपको लगता है 20,000 के आसपास इस फोन को बेचा जाएगा तो अब उम्मिद करते हैं कि इंडिया में जब लॉंच होगा तो क्या यह pricing पे आपको फोन मिलेगा और मेरा मानना है कि इ यह मिल रहा है ज्यादा दाम ले रहा है तो इसलिए आप प्राइसिंग करके कोई और भी फोन ले सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो नीचे कमेंट करके बताईएगा और हाँ लाइक करके जरूर जाईएगा अपना दोस्त सब के बीच में जरूर से जर ने मत्राम!